Good morning students, हम लोग ICSC Board के Mathematics Subject को सीखेंगे इस सीक्विंस में आज हम लोग Classics के Mathematics से स्टार्ट कर रहे हैं ये बुक Frank Educational AIDS के द्वारा पब्लिश की गई है तीन ओर्दर्स हैं इस बुक के B. निर्मला शास्त्री जोकी H.O.D. Mathematics Department के रह चुके हैं जमनाबाई नर्सी स्कूल मुंबाई में फादर जॉर्ज A. डिसूजा जोकी प्रिंसिपल है नामची पब्लिक स्कूल सिक्किम में और फादर V. T. जोज जोकी प्रिंसिपल है डॉन बॉसको स्कूल सिलिगुडी में इस बुक की पूरी सिलबस को देख लेते हैं युनिट वन में हमें पढ़ना है नंबर सिस्टम्स युनिट 2 रेशियो और प्रोपोर्शन युनिट 3 अलजब्रा युनिट 4 जेमेटरी युनिट 5 मेंसुरेशन युनिट 6 डेटा हैंडलिंग आज हम लोग युनिट 1 नंबर सिस्टम्स समझेंगे नंबर बेसिकली एक कॉंसेट है जिसके थू हम लोग चीजों को या आइडियास को काउंट कर सकते हैं और कंपेर भी कर सकते हैं जैसे आपकी एज कितनी है आपके फ्रेंट के मार्क्स कितने आए है टॉफिस किसके पास ज़ादा है आपके पास या आपके दोस्त के पास ये सब चीजे काउंट करने में नंबर समें help करता है आज हम लोग जो नंबर सिखेंगे वो है decimal number system पे based decimal number system क्या होते हैं basically ये एक ऐसा number system है जहां पे हम लोग 10 symbols यूज़ करते हैं अलग-अलग 10 symbols इन 10 symbols को हम लोग digits कहते हैं तो decimal number system में total 10 digits होते हैं ये digits होते हैं 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 0 से लेकर 9 तक कुल 10 decimal numbers होते हैं beauty देखिए केवल इन ही 10 digits को use करके हम लोग छोटे से छोटा और बड़े से बड़ा number बना सकते हैं फॉर एक्जेम्पल 9, 50, 9,99,999 और भी कई numbers infinity तक negative numbers, positive numbers सभी हम लोग बना सकते हैं इन ही decimal number system को use करके decimal number systems में हम लोग पहले समझते हैं natural numbers natural numbers को हम लोग let's say n से denote करते हैं तो ये एक set है जिसमें 1 से लेकर सारे counting numbers आते हैं 1, 2, 3, up till infinity अब इस बेसिस पे कुछ question answer करके समझते हैं number one क्या सभी natural numbers के successors होते हैं answer yes क्यों? क्योंकि infinity तक natural numbers जाते हैं तो successors हर एक natural number के मिलेंगे क्या हर एक natural number के predecessor natural numbers होते हैं no for example one एक ऐसा natural number है जिसका predecessor definitely होता है मगर वो natural number नहीं next question largest natural number है कोई? no कोई largest natural number नहीं है क्योंकि हर natural number का एक successor जरूर होता है क्या कोई smallest natural number है? हाँ और वो smallest natural number है one इसका predecessor तो definitely होता है बड़ जैसा मैंने आपको बताया वो predecessor natural number नहीं होता दूसरा number system में हम लोग numbers जो देखेंगे वो है whole numbers whole numbers के set को w से denote कर लेते हैं तो इस set में numbers आएंगे 0 से लेकर के सारे counting numbers up till infinity दूसरे शब्दों में लिखें तो 0 और ये सारे natural numbers तो whole numbers में natural numbers plus 0 होता है अब कुछ question answer यहां भी देख लेते हैं क्या हर एक whole number का एक successor होता है definitely क्योंकि whole numbers भी infinity तक होते हैं इस वज़ा से हर एक whole number का एक successor होता है जो कि खुद भी whole number होता है क्या हर एक whole number का predecessor एक whole number होता है answer है no example 0 एक ऐसा whole number है जिसका predecessor whole number नहीं होता predecessor होता तो जरूर है मगर वो whole number नहीं होता क्या कोई सबसे बड़ा होल नंबर है No, कोई largest होल नंबर नहीं है क्योंकि हर होल नंबर का एक successor होता है Is there a smallest होल नंबर Yes, एक smallest होल नंबर तो है और वो है zero हम लोगों ने अभी देखा natural numbers अब कुछ beautiful patterns हम लोग देखते है largest one digit number कौन सा है 9, इसका successor क्या होता है 10, 10 smallest two digit number भी है मतलब largest one digit number में यदि one add कर दें उसका successor निकालें तो smallest two digit number मिलता है इसी pattern पे largest two digit number का successor होता है smallest three digit number largest three digit number का successor होता है smallest four digit number and so on अब हम लोग solve करते हैं exercise 1.1 question number one list five situations where you need to use numbers पांच ऐसे situations बताने हैं जहां पे आपको numbers की जरूरत पढ़ती है तो वी यूस नंबस तो a. find population of a city b. find age of a person c. count c. count number of fans in your house d. count number number of subjects you have to study e. find number of friends इस तरह की और भी कई सारे एक्जेम्पल्स हैं रियल लाइट में जहां हम लोगों को numbers यूज करने की जरूरत पढ़ती है next question number two give five examples where the number of things counted would be more than five digit numbers पांच एक्जेम्पल आपको बताने हैं जिसमें आपने जो count किये हैं वो number five digit numbers से ज्यादा हों तो number A population of a state number B number of grains in a rice sack एक बोरा चावल में कितने दाने होते हैं ये भी five digit numbers में आएगा number C profit earned by a company in a year D one minute में 60 seconds होते हैं और one day में number of seconds five digits से ज्यादा होते हैं number of seconds in a day E Indian railways one of the largest railway networks है और इसके number of employees भी five digits से ज्यादा है number of employees in Indian railway question number three which number is one more than 78,999 तो इस number में plus one कर देंगे तो हमारा answer आएगा 79,999 number four which one of the following has 9,99,999 as the answer अब ध्यान से देखिए ये है one, two, three, four, five, six six digit का largest number तो सौभाविक है इसका successor seven digit का smallest number होगा जितनी भी options है सभी में predecessor देखा जा रहा है इस number को तो seven digit का smallest number हम लोग देखते हैं one, two, three, four, five, six, seven, eight ये eight digit है इसलिए ये answer नहीं है one, two, three, four, five, six, seven ये हमारा answer है बी 10 लेख minus one exercise one point one complete इस concept को समझने के लिए language मैंने वो यूज की है जो कि हम लोगों की भारत में आम बोलचाल की भाशा है so that maximum students को समझ में आ पाए उमीद है कि आपको चीजे समझ में आ रही होंगी चैनल को like कीजिए, subscribe कीजिए bell icon दबा लीजिए so that आगे के work भी आपको timely मिल पाए वीडियो को like कीजिए, share कीजिए अपने दोस्तों के साथ भी ताकि उनको भी इसका फायदा मिल सके और यदि आपके कुछ questions हो कोई queries हो तो comment box में message कीजिए आपके queries के answer मैं आपको reply करूंगी Good day